तोड़े चांसेज लेने होंगे अब और ये छे रन दर्शकों में किसी को लेना पड़ेगा ये कैच स्पिन गेजन बाजी खेलने के लिए क्रीस का बहुत अच्छा उप्योग करते हैं ये उठा के मारा है आसानी से खेला एक रन के लिए कप्तान ने अपने रिसोर्स को बहुत अच्छी तरह से यूज़ किया है हवा में खेला है ये शौर्ट बड़िया शौर्ट टाइमिंग इतनी अच्छी नहीं तीन रन मिल सकते हैं यहां पर क्या यह स्फिफ्टी को एक बड़ी पारी में तबदिल कर पाएंगे चलो देखते हैं हवा में गेर और भेज़ दी है बाउंडरी लाइन के बाहर बड़ा चका सुन्दर शौर्ट गपने सीधा चार रन के लिए गेन बाज को अपनी लाइन लेंग में थोड़ा अनुशासन देखाना होगा यठाशा अगेन हमा में लेकिन बाउंडरी की दूसरी तरफ चतुराई से गेन बाजी कर रहे हैं गेन बाज बड़े शौर्ट मारने के पहले बल्ले बाज को पिछ पर थोड़ा समय पिताना होगा तो बहुत ही बहतरी गेन बाजी बल्ले बाज को बिलकुल परिशार करते हुए यहाँ पर आसानी से खेला एक रन के लिए खूबसूरत फ्रो बिलकुल स्टम्स के ऊपर गरारा शौर और पहुचा दिया है ग्राउंड के बाहर थमाकेदार बल्ले बाजी का प्रदर्शन दोनों बल्ले बाज द्वारा अपनी टीम को काफी मजबूस सिती में लाके रख दिया है और ये गेंद हवा में बल्ले का किनारा लगा और कैस्टे बैठी इस विकेट की तलास थी ने कैप्टन काफी खुश गेंद बास से नए बल्ले बाज को स्ट्राइक पे रखने की बहुत कोशिश करेंगे ये कप्तान बहुती लंबा और उन्चा शॉट लगाया है छे रन देखते हैं स्पिनर को इस पिच पर कितना परचिस मिलता है तेज गेंद बाजी को खेलना पसंद करता है ये बल्ले बाज हवा में खेला है ये शॉट नहीं हाथो से फिसल गई गें खराब फिल्डिंग सही जगा पे मौजुद तो थे मगर शायद सतर्क नहीं जबर्दा शॉड बले का बढ़िया कनेक्शन और गें गई सीधा हवाई यात्रा पर अंती मोवर्स के लिए विकेश को हाथ में रखना बहुत ही इंपोर्टन्ट होगा अच्छी लेंग और गेंद को जाने दिया बले बाजने शान दार शॉड दिल खुश हो गया यह शॉड देखकर पूरी तरह नियंतरन में थे बल्लिबास स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का आनन्द उठा रहे है ला जवाब टाइमिंग बढ़िया तरीके से गैप ढूनडा और चौका बटोरा बल्लिबास को यहाँ जोश में होश नहीं गवाना चाहिए हवा में खेला है यह शॉड और बाल सीधा फील्डर के पास और यह आउट इस विकेट की तलास थी तेज गेंद बास को लाया गया है अपनी पारी की शुरुआत में संबल कर खेलना होगा बल्लिबास को अडिया गेंद बिल्कुल कनेक नहीं कर पाए बल्लिबास बल्लिबास जरूर पिछली गेंद के बारे में सोच रहे हूंगे खराब शॉर्ट सेलेक्शन बिल्कुल समझ नहीं पाए गेंद को बल्लिबास पिछली गेंद पे बड़े अंकमफर्टबल लगे बड़िया बॉलिबास को परिशानी में डाल रहे हैं यहाँ पर बल्लिबास जरूर पिछली गेंद के बारे में सोच रहे हूंगे ओ जबर्दस गेंद बाजी है इसी बोलिबास को खेलना नामुम्किन गेंद बाज अच्छी लें में लग रहे हैं क्या यह विकेट ले पाएंगे चली देखते हैं पूरी तरह से चूग गए बढ़िया गेंद बाजी गेंद बाज अच्छी लें में लग रहे हैं क्या यह विकेट ले पाएंगे चली देखते हैं हवा में दे मार आए हैं आसानी से खेला एक रन के लिए धीमी गेंद इस पिछ पेक अच्छा विकल्प होगा और यह बोल्ड वा क्या गेंद थी बिलकुछ समझ नहीं पाएं बल्ले बाज फीलिंग टीम पूरी तरह से तयार लग रही है आपर तेज गेंद बाज को लाया गया है सब तयार इनिंग्स की पहली गेंद के लिए ओ बल्ले का किनारा लगा यह पिछ मेरे हिसाब से काफी बैलेंस लग रही है बल्ले बाजी और गेंद बाजी दोनों के लिए आसानी से खेला एक रन के लिए बैतरी रनिंग बिट्विन दो विके दोनों बल्ले बाजों के बीच अच्छा शॉट बस सिंगल ही मिलेगा गेंद बाज साइड चेंज करते हुए राउंड विकेड अब गेंद बाजी करेंगे सीधा फील्डर के पास खेल दिया है गैंप धूनने में असमर्थ लॉंग लेग लग गया है शॉट बॉल की उमीद कर रहे होंगे बल्ले बाज सिंगल लेकर बल्ले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे है पाउर प्ले की समापती कप्तान आप दो से ज्यादा फील्डर्स थर्टी यार्ट सर्कल के बाहर रख सकते हैं स्पिन गेजन बाजी खेलने के लिए क्रीस का बहुत अच्छा उप्योग करते हैं ये नो बॉल का इशारा बल्ले बाज को मिलेगी अब फ्री हिट चलिए देखते हैं क्या बल्ले बाज इस फ्री हिट को कैश इन कर पाएंगे वाह क्या करक्स चॉट मारा है नो बॉल काफी निराश होंगे बोलर अपने आप से हाँ चलिए देखते हैं क्या बल्ले बाज इस फ्री हिट को कैश इन कर पाएंगे ओ नजाकत भरा ये शॉट फास्ट आउट फील्ड चार रन मिलेंगे चलिए देखते हैं क्या बल्ले बाज इस फ्री हिट को कैश इन कर पाएंगे फील्ड रों के बीच गैप ढूनने में कामियाब चार रन के लिए बल्ले बाज अच्छे फॉर्म में दिख रहे है काफी सरलता से खेला था ये शॉट पर सीड़ अब थेज गेन बाज अटैक में चलिए देखते हैं क्या बल्ले बाज इस फ्री हिट को कैश इन कर पाएंगे आसानी से खेला एक रंटी देखते हैं किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतुपूर होते हैं भीमी गेंद इस पिच पे अच्छा विकल्प होगा अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा नो बॉल का इशारा बल्ले बाज को मिलेगी अब फ्री हिट चलिए देखते हैं क्या बल्ले बाज इस फ्री हिट को कैश इंग कर पाएंगे सिंगल लेकर बल्ले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं थीक से टाइम नहीं कर पाएं वहां कप्तान ने अपने रिसोर्स को बहुत अच्छी तरह से यूज किया है बहुत अच्छी रनिंग बिट्विन दो विकेट्स अच्छा शॉट पर सीधा फील्डर के हाथों में सीधार सीधार कर रहुत कर दो दो चल्डर के बिट्विन रहुत यहुत तरह से रहाँ इंग बल्ले बाजों को अब बाउंडरीस की आवश रखता है ये रन रेट बढ़ाने के लिए चार रन बौका बिला और कैशिंग किया बल्ले बाजों ने अन्ती मोवर्स के लिए विकेट्स को हाथ में रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा आसानी से केला है एक रन के लिए अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा सही जगा पे मौजुद तो थे मगर शायद सतर्क नहीं सिंगल लेकर बल्ले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे है नो बॉल काफी निराश होंगे बोलर अपने आप से है चलिए देखते हैं क्या बल्ले बाज इस फ्री हिट को कैश इन कर पाएंगे बाजची रूने बट्विकेट्स स्पिन गेजब माज वापस आते हुए स्पिन गेजब माजी खेलने के लिए क्रीस का बहुत अच्छा उप्योग करते हैं ये शौट पर नियांतर नहीं रख पाएंगे बल्ले बाज बैतर इन रणिंग बिट्विकेट्स दोनों बल्ले बाज उनके बीच अच्छा शॉट है ये बहुत ही अच्छा शॉट और गेंज सीधा सीमा रेखा के बार जब ये मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है बढ़िया प्लेस्मेंट कुछ रन जरूर मिलेंगे बल्ले बाज को इदर तैयार रहना बहुत दोर का कैचाएगा बाज में मत बोलना आसानी से खेल दिया काफी संबल कर खेल रहे हैं बल्ले बाज लंबी ये निद खेला चाहते हैं आसानी से खेला एक रन के लिए ये पिछ मेरे हिसाब से काफी बैलन्स लग रही है बल्ले बाजी और गेन बाजी दोनों के लिए अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा गेन बाजी में बदलाओ तेज गेन बाज वापस आते हुए देखना होगा क्या गेन बाज शॉर्ट पिछ गेन की कोशिश करेंगे इस पिछ पे तकडा शॉर्ट गेन से भरपूर तकडा शॉर्ट गेन से भरपूर जब ये फुल फॉर्म में होते हैं गेन बाजों के च्छके छुड़ा देते हैं आसानी से खेला एक रन के लिए खराब फील्डिंग फील्डिंग का स्तर वेतर रखना होगा खिलाडियों को इसके साथ इनके पचास रन पूरे खराब फील्डिंग नाखुश होंगे अपने आपसे अच्छा शॉर्ट पर सीधा फील्डर के हाथों में क्या ये इस फिफ्टी को एक बड़ी पारी में तबदिल कर पाएंगे चलो देखते हैं अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा बड़िया बैक अप इसे कहते हैं गेम आवेरनेस ये रही पारी की आखरी गेन आपके सामने शॉर्ट पर नियंत्रन नहीं रख पाए बल्ले बाज अमपायर का इशारा नो बाल ये रही पारी की आखरी गेन आपके सामने और नजाकत भरा ये शॉर्ट फास आउट फील्ड चार रन मिलेंगे भैतरीन फील्डिंग और बोलिंग का प्रदर्शन हमें देखने मिला यहाँ पर फील्डिंग टीम ने अपने टोटल को देखते हुए उंदा बोलिंग की कप्तान को दाद देनी पड़ेगी जिस तरह उन्होंने अपने बोलर्स को रोटेट किया ये जीत तो इनी की